हमारे Create Campaign सीरीज के अगले वीडियो में आपका स्वागत है Types of Campaigns अपने लिए सही Campaign को चुने शुरू करे इससे पहले क्या आपने अभी तक Starter Kit वीडियो देखा है? अपने Dashboard पर, Cellar Learning Center पर इसे देखें और हर बार एक सफल Campaign कैसे बनाया जा सकता है? इसके Basics देखें आईए, अब विभिन्न प्रकार के Campaigns के बारे में जानते हैं आप दो तरह के Campaign बना सकते हैं Cost Per Click यानि CPC Campaign या Smart ROI Campaign Campaign टाइप चुनते वक्त आपको अपने End Goal के बारे में Clear होना चाहिए यदि आप अपने Products के लिए Higher Visibility चाहते हैं तो CPC Campaign आपके लिए सही विकल्प है हाला कि यदि आपके पास अपनी Listing के लिए एक विशिष्ट ROI है तो Smart ROI आपके Campaign बनाने के लिए एक सही टूल है आईए, अब Smart ROI Campaign के बारे में समझते हैं आड Campaigns बनाने के लिए Smart ROI Campaign एक सिंपल और समार्ट तरीका है यह Sellers को उनके Advertising Campaigns की Expected ROI सेट करने में मदद करता है आपने Starter Kit वीडियो में सीखा होगा कि अपने Campaign में Listings कैसे आड करते हैं आईए, अब Smart ROI Campaigns के लिए Budget और Duration कैसे निर्धारित किया जाता है, यह देखते हैं सबसे पहले, Campaign Type में Smart ROI चुनें Campaign Start Date चुनें Budget खत्म होने तक हम आपको Campaign चालो रखने की सलाह देते हैं जैसे ही Budget समाप्त होता है, आप और Funds आड कर सकते हैं और इससे Campaign अपने आप लाइव हो जाएगा आप Campaign का End Date भी डाल सकते हैं अपने Campaign Budget और Expected ROI को आड कीजिए, जो आप पाना चाहते हैं हम हर Campaign के लिए Minimum 5000 रुपियों का बजट रखने की सलाह देते हैं आपका Budget आड ग्रूप्स में बाटा जाएगा आप Individual Ad Groups के लिए जरूरत के अनुसार Budget Limit आड कर सकते हैं कृपिया ध्यान दे, ये Step Optional है आपको किसी विशेश आड ग्रूप लेवल को लिमिट करना है, तो ही इसका उप्योग करें यदि आप Budget Limit आड करना चाहते हैं, तो कृपिया ध्यान दे कि प्रतेक Ad Group के Budget Limit राशी हमेशा Campaign Budget से अधिक या बराबर होनी चाहिए उदाहरन के लिए मान लीजिए कि आपके पास 5,000 रुपियों का बजट है और आपके पास 2 Ad Group हैं, तो आपके Budget Limit का योग 5,000 से कम नहीं हो सकता है Ad Group की ROI, Suggested ROI Range में से चुने, जो की Minimum और Maximum ROI होती है Ad Group की एतिहासिक Performance से Campaign पूरा होने तक आप किसी भी वक्त Campaign Budget और Campaign Limit को एडिट कर सकते हैं आप Search Keywords को हटा सकते हैं, जिन के लिए आप अपनी Ad नहीं दिखाना चाहते हो Keywords को सिर्फ कौमा लगा कर अलग कीजिए, और उन्हें समझदारी से चुने, क्योंकि वे आपकी Ad की Visibility को प्रभावित करता है आप जितने चाहिए, उतने Keywords डाल सकते हैं Smart ROI Campaign बनाने के फायदे हैं कि 1. अच्छा ROI मिलने का ज्यादा संभावना 2. System Optimized Campaign 3. Optimum CPC Bit चुनने का कोई दबाव या परिशानी नहीं होता अब जब आप जानते हैं कि अपना Smart ROI Campaign कैसे बनाएं और यह आपके लिए कितना अच्छा है, तो अपने Dashboard पर जाएं और नया Smart ROI Campaign अभी बनाएं क्या आपी परीग बनाएं क्या आपके लिए बनाएं 2. लिए 2. लिए 2. लिए झाल झाल